भारतीय प्रशासनिक सेवा में दो पदों की खूब चर्चा होती है पहला कैबनेट सेक्टरी और दूसरा चीफ सेक्टरी ये दोनों ही पद प्रशासनिक व्यवस्था में सर्वोच स्थान रखते हैं इन दोनों पदों में कुछ समानता हैं और कुछ अंतर भी हैं तो आज के वीडियो में हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बारा आए हैं तो आप हमें लाइक और सबस्क्राइब जरूर करने और हमारे लेटिस्ट वीडियो और अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचें इसके लिए बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूले तो आए शरुबात करते हैं आज की वीडियो की जो है डिफरेंसेज इन चीफ सेक्टरी और काबिनेट सेक्टरी तो मुख्य सचव का जो पद है वो मूलतह ब्रिटिश शासनकालीन केंदर सरकार की दीन है यर 1799 में ततकालीन गवनर जेनरल लौड वेनेसली ने इस पत का स्रिजन किया था पहले ये ततकालीन सरकार के आधिन था लेकिन समय बीतने के साथ आजादी के पूर्व इसे राज्य सरकार के आधिन कर दिया गया जबकि क्याबिनेट सचिव का पद भारतिय समिधान के निर्मान के बाद 1950 में स्रिजित किया गया था और एनर पिलाई भारत के पहले क्याबिनेट सचिव थे मुख्य सचव राज्य सचवाले का शास के प्रधान होता है वे राज्य प्रशासन का प्रशासनिक प्रमुख होता है तथा राज्य के प्रशासनिक पदानुक्रम में उसका सर्वोच स्थान है आन्य सचवों की तुल्ना में मुख्य सचव शीर्ष होता है वस्तुतह मुख्य सच्चिव सच्चिव का प्रमुख है तथा सच्चिवाले के सभी विभाग उसके नियंत्रण में होते हैं वो पूरे राजे प्रशासन का नेता मार्ग दर्शक और नियंतरक होता है जबकि क्याबनेट सचिव भारत सरकार के प्रधान मंत्री कार्याले के आधीन काम करता है वे प्रधानमित्री सचिवाले का प्रमुख होता है और सिवल सेवा बोट का पदरिन अध्यक्ष भी होता है यर 1973 से मुख्य सचिव सभी राज्यों में वरिष्टतम लोग सेवक माना जाता है इसके पूर्व अलग-अलग राज्यों में इस पद की बर्यता अलग होती थी शासनिक सुधार आयो की सिफारश पर यर 1973 में इस पद का मान की करण दिया गया तथा इस पद को दर्जे और परिलब्धियों दोनों ही दृष्टी से केंद्र सरकार के सचिव के पद के समतुल्य बनाय गया लेकिन केंद्र सरकार में राज्य के मुख्य सचिव पद के समतुल्य कोई पद नहीं है केंद्रे क्याबिनेट सच्चिव को ही राज्जे के मुख्य सच्चिव के समकक्ष माना जा सकता है वास्तविक्ता यह है कि मुख्य सच्चिव द्वारा प्रशासन में जितने अधिक कारे और भिन-भिन भुमिकाएं अकेले निभाई जाती हैं उन कारियों के लिए केंद्रे सरकार में क्याबिनेट सच्चिव, कार्मिक सच्चिव, गरह सच्चिव और वित्त सच्चिव हैं और मुख्य सच्चिव और मंत्री मंडल सच्चिव में कुछ समानताय भी हैं मुख्य सच्चिव के कारें और शक्तियां क्याबिनेट सच्चिव की तुलना में बहुत अधिक हैं मुख्य सच्चिव राजे सच्चिवाले का प्रशासनिक प्रमुख होता है मुखे सचव राजे के सचवों का प्रधान होता है जबकि मंत्री मंडल सचव केंद्र सरकार के सचवों का प्रधान नहीं होता है बलकि समान दरजाधारी प्रथम या सरवोच अधिकारी होता है मुखे सचव राज्य सतर पर वे सब कारे देखता है जो कारे अन्य सचवों के अधिकार क्षेतर में नहीं आते लेकिन केंद्री क्याबिनिट सचव के मामले में ऐसा नहीं है केंद्र स्तर पे ये कारे प्रधान मंत्री का प्रधान सचिव देखता है जो प्रधान मंत्री कार्याले का प्रशासनिक प्रमुख होता है राजे सचिवाले के कुछ विभाग सीधे मुखे सचिव के आधीन होते हैं लेकिन क्याबिनेट सचिव के आधिन क्याबिनेट सचिवाले के अतिरिक्त केंद्रिय सचिवाले का कोई भी विभाग नहीं होता। और अब बात करते हैं कि इन दोनों पदों में समानताय क्या हैं। तो दोनों अपने-अपने मुख्य कारेपालकों के प्रमुख सलाकार हैं। दोनों अपने-अपने प्रशासन के मुख्य समन वयक हैं। दोनों अपने-अपने मंत्री मंडल के सचिव हैं। दोनों अपने-अपने cabinet सचिवालियों के प्रशासनिक प्रमुख है दोनों पद्दों की उत्पत्ती केंदर स्तर पर हुई है तो दोस्तों आशा है कि अब आप मुखे सचिव और cabinet सचिव के बीच जो differences हैं और जो similarities हैं वो सब समझ गए होंगे और अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए हो तो अपने दोस्तों के साथ भी से जरूर शेयर करें और अगर आपके पास हमारे लिए कोई सवाल है आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या कुछ जानना चाहते हैं तो comment box में लिखकर हमें जरूर बता दे तो जल या आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए टॉपिक पर एक नए वीडियो के साथ देखते रहिए प्रभाद एक्जाम नमस्कार UPSC की परिक्षा में बेटर मार्क्स लाने के लिए जरूर पढ़े प्रभाद प्रकाशन के प्रभाद एक्जाम द्वारा प्रकाशित पुस्तक UPSC 27 Years Civil Services Preliminary Exams 2022 IS और डॉक्टर मनीश रंजन द्वारा इस लिखित पुस्तक में हैं आपको मिलेंगे 1995 से 2021 के General Studies और CSET के Topic Wise Salt Papers और साथ ही पिछले 30 वर्षों के Essays Topic आप इस बुक का रिव्यू लेना चाहते हैं तो हम आपके लिए लाए हैं इसके 3 E-Sample chapters जिनको आप फ्री डाउनलोड कर सकते हैं तो आज ही ओर्डर करें